नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है। मैं सभी का खैर मकदम करती हूं और एक बड़ी खबर लेकर के आपके सामने प्रस्तुत हूं। सपा के अध्यक्ष akhilesh yadav ने शुक्रवार को इशारों ही इशारों में एक बड़ा हमला कर दिया है केंद्र सरकार पे। उन्होंने कहा है कि उनकी फ्लाइट को दोपहर में रोका गया, ये ठीक नहीं है। ये हारती हुई भाजपा की एक कहिए कि कार्रवाई है। और उन्होंने ये भी कहा कि बिना बताए उनको रोक करके दिल्ली में रखा गया, जबकि उनकी दिल्ली में रैली थी, दिल्ली में उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी थी। वहीं उन्होंने ये भी कहा कि भाजपा के शीर्ष नेता यहाँ से उड़ान भर रहे हैं, लेकिन उनको नहीं जाने दिया। हारती हुई भाजपा की ये हताशा भरी साजिश है, जनता सब समझ रही है। ये पोस्ट उनकी करीब पौने तीन बजे आती है और इसके आधे घंटे के बाद दूसरी पोस्ट आती है तीन बज के दस मिनट पे कि उन्हें उड़ान भरने की मंजूरी मिल गई है। और उन्होंने ये भी लिखा कि सत्ता का दुरुपयोग हारते हुए लोगों की निशानी है। समाजवादी संघर्ष के इतिहास में ये दिन भी दर्ज होगा और हम जीत की ऐतिहासिक उड़ान भरने जा रहे हैं। सपा प्रवक्ता मनोज काका का कहना है कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष का प्राइवेट हवाई जहाज ढाई घंटे के करीब जो है रोका गया और निर्धारित समय पे वो दिल्ली पहुंच गए थे। उसके बावजूद उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए मुजफ्फरनगर की उड़ान नहीं भरने दी गई, जबकि वहीं से भाजपा के बड़े नेता जो हैं अपनी उड़ान भर रहे थे अलग-अलग जगहों पे जाने के लिए। दरअसल मैं आपको बताऊं कि शुक्रवार को सपा और राष्ट्रीय लोकदल गठबंधन की पहली संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस मेरठ और मुजफ्फरनगर दो जिलों में होनी है, जो इस समय चल रही है। akhilesh और जयंत को पहले मुजफ्फरनगर में एक बजे साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, उसके बाद वहाँ वो समय से नहीं पहुँच पाए। उसके बाद आ, उनको मेरठ जाना था। भाजपा के नेता पिछले एक सप्ताह से वेस्ट यूपी में अपने चुनाव में जुटे हुए हैं। ऐसे में akhilesh जयंत की संयुक्त वार्ता जो होने वाली थी, उसमें भाजपा को एक करारा जवाब देने की तैयारी की जा रही थी। और एक दिन पहले केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने भी akhilesh पे ये कटाक्ष किया था। माना जा रहा था कि शुक्रवार को जयंत के साथ akhilesh भी भाजपा पर हमला बोलेगी। तो दोस्तों, इस तरीके से चुनावी दौर चल रहा है, एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप लग रहे हैं, चाहे उड़ान जो है किसी और कारण से रोकी गई हो, लेकिन akhilesh ने जो अपनी बात कहनी थी वो उन्होंने कह दी और उसमें उन्होंने भाजपा को लपेट लिया। कैसा लगा आपको ये मेरा कंटेंट? आप मुझे मेरे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। फिलहाल इतना ही, फिर मिलती हूँ आपसे। आप अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।